नमस्कार दोस्तों, Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। और Competition Community द्वारा चलाई जा रही एमसीक्यू सीरीज में भारत का भूगोल विषय पर आधारित एमसीक्यू लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। यह इंडियन ज्योग्राफी सब्जेक्ट पर बेस्ड पहला पार्ट है। इसके बाद एक दूसरा पार्ट भी आएगा इसी सब्जेक्ट पर आधारित, और दोनों ही पार्ट में, मतलब दोनों ही वीडियो में 18 से 20 क्वेश्चन मैंने समाहित किए हैं। क्वेश्चन का चुनाव करते समय मैंने ये बात ध्यान में रखी कि उन क्वेश्चन को मैं डील करूं जिसकी सहायता से आपके एक बहुत बड़े कंसेप्ट को क्लियर कर सकूं। चलिए पहले क्वेश्चन पर नजर डालते हैं। निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती? ध्यान रखिएगा, नहीं मिलती पूछा गया है। तो थोड़ा सा हम इस इमेज को जूम कर लेते हैं और समझते हैं। बांग्लादेश सबसे लंबी सीमा साझा करने वाला पड़ोसी राष्ट्र है। जो राज्य सीमा साझा करते हैं वह है बांग्लादेश, फिर सॉरी पश्चिम बंगाल, फिर असम, फिर मेघालय, असम फिर से आता है थोड़ी देर के बाद, फिर त्रिपुरा और पांचवा है मिजोरम। तो इस प्रकार से ये पांच राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं। चलिए अब सही उत्तर का चुनाव हम करते हैं और वह है मणिपुर। मणिपुर को अगर आप देखें तो वह बांग्लादेश से कनेक्टेड नहीं है, लेकिन अगर म्यांमार के बारे में पूछा जाए तो मणिपुर जरूर म्यांमार के साथ सीमा साझा करने वाला राज्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, सूची 1 को सूची 2 के साथ में सुमेलित करना है। दो सूची दी गई है। पहली जो सूची है इसमें भारत के विभिन्न स्थल आकृतियों के नाम लिखे हुए हैं और दूसरी सूची कालखंडों पर आधारित है, जिस कालखंड में ये अलग-अलग स्थल आकृति भारत में बने, इनका निर्माण हुआ। तो चलिए थोड़ा सा इसे हम रिवाइज भी कर लेते हैं। पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद वर्तमान तक के समय को अलग-अलग कालखंडों पर बांटा गया है, जिसे हम एरा कहते हैं। जैसे कि प्री कैम्ब्रियन एरा, फिर पैलियोजोइक एरा, हिंदी में इसे ही पुराजीवी काल भी कहते हैं, फिर मेसोजोइक, हिंदी में इसे मध्य जीवी कालखंड कहेंगे। और फिर सेनोजोइक, इसे नूतन कालखंड भी कहते हैं क्योंकि ये सबसे नवीन कालखंड है। हिंदी में इसे नवजीवी काल भी कहते हैं। तो प्री कैम्ब्रियन काल की अगर हम बात करें तो इस कालखंड में हमें अरावली का निर्माण दिखता है। अरावली का विस्तार गुजरात से दिल्ली तक है और अरावली को एक प्राचीन मोड़दार पर्वत भी कहा जाता है। अरावली को एक अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण भी कहा जाता है। क्लियर है? ये अरावली के बारे में याद रखें। पूरा जीवी काल में पेलोजोइक टाइम पीरियड पर हमें गोंडवाना शैल समूह बनता हुआ दिखता है, जिसमें कोयले का भंडार है। यहाँ पर भ्रंश घाटी का निर्माण दिखता है इस कालखंड में, और पेलोजोइक के पर्मियन टाइम पीरियड की बात मैं कर रहा हूं। सिंहभूम क्षेत्र पर भ्रंश घाटी का निर्माण हुआ, दामोदर नदी घाटी का निर्माण हुआ, दामोदर नदी बहने लगी और वनस्पतियों के अवसादीकरण से एक शैल समूह बना जिसे गोंडवाना शैल समूह कहते हैं, जिसमें कोयले का भंडार मिलता है। किस प्रकार के कोयले का? बिटुमिनस कोयले का। मध्यजीवी काल में हमें रन ऑफ कच्छ गुजरात में जो कि स्थित है उसका निर्माण दिखता है। इसी टाइम पीरियड पर हमें दिखता है कि भारतीय plate, Indian plate Gondwana land से अलग हुआ और उत्तर की ओर गतिमान हुआ, और इसी टाइम पीरियड पर हमें दक्कन ट्रैप का निर्माण होता हुआ भी दिखता है। क्लियर है? खासकर कब? क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर। तो मेसोजोइक एरा के क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर डेक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ है। सेनोजोइक टाइम पीरियड कौन सा है? जब दोनों प्लेट टकरा गए और मोड़दार पर्वत अस्तित्व में आया जिसे हम हिमालय कहते हैं, और फिर इस हिमालय की नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों की वजह से मैदान का निर्माण हुआ, उत्तरी मैदान का निर्माण हुआ। ये एक मोटा-मोटा रिवीजन वाला पार्ट है कि किस किस कालखंड में कौन-कौन सी स्थल आकृति अस्तित्व में आई। तो चलिए अब सही उत्तर का खोज हम करते हैं। तो दक्कन ट्रैप, जैसा कि मैंने बताया कि यह क्रिटेशियस टाइम पीरियड पर इसका निर्माण हुआ, तो ए का थ्री ऑप्शन आपको रखना है, तो ए और बी को आपको रखना है और सी और डी को आपको एलिमिनेट कर देना है। तो इस प्रकार से आपने दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया और अब आपके सामने दो ऑप्शन शेष हैं और सही उत्तर होने का एक ऑप्शन का 50% का चांस है। चलिए पश्चिम घाट की बात करते हैं। पश्चिम घाट का निर्माण कब हुआ? जब भारतीय प्लेट उत्तर की ओर गतिमान हो रहा था तो भारतीय प्लेट का पश्चिम भाग जलमग्न हुआ और पश्चिम घाट अस्तित्व में आया, अर्थात ये भी सेनोजोइक टाइम पीरियड की कहानी है। क्लियर है? तो बी का वन, तो सही ऑप्शन हमें मिल गया, ए का थ्री, बी का वन, सी का टू और डी का फाइव। अरावली का निर्माण जैसा कि मैंने बताया सी का टू।
प्री कैम्ब्रियन टाइम पर होगा। नर्मदा तापी जलोढ़ निक्षेप जो कि गुजरात तटीय मैदान के निर्माण के पीछे की कहानी है, इसका निर्माण हुआ अत्यंत नूतन टाइम पीरियड पर, अर्थात डी का फाइव। चलिए, तो दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर है बी। अब हम थर्ड क्वेश्चन पर आते हैं। थर्ड क्वेश्चन कहता है निम्न वक्तव्यों पर विचार कर सही उत्तर का चयन करें। पहला क्या कहता है, हिमालय से निकलने वाली नदियां सतत वाहिनी हैं। सतत वाहिनी अर्थात हमेशा बहने वाली, इसे आप सदा नीरा भी कह सकते हैं, इसे बारह मासी नदियां भी कहा जा सकता है। इंग्लिश में इसे पेरेनियल रिवर कहेंगे। इसका क्या तात्पर्य है, ऐसी नदियां जिसमें हर महीने साल भर जल मात्रा ज्यादा हो, ऐसी नदियों को सदा नीरा नदियां कहा जाता है। अब हिमालय की नदियों की ये एक प्रमुख विशेषता है कि जल मात्रा इसमें ज़्यादा होती है। उसके पीछे का कारण क्या है? उसके पीछे का कारण है दो कारण। पहला, जब वर्षा होगा, वर्षा होगी मानसून के टाइम पीरियड पर, तब वर्षा के जल से इन नदियों में जल मात्रा बनी रहेगी, और जब वर्षा नहीं होगी तब इनके स्रोत के पिघलने से, अर्थात हिमानियों के पिघलने से इनमें जल मात्रा बनी रहेगी। तो मौसमी नदी, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां मौसमी नदी होती हैं क्योंकि वर्षा ऋतु में इनमें पानी पहुंचता है। तो वर्षा ऋतु में इस मौसम में तो हिमालय की नदियों पे जल पहुंचेगा ही, साथ ही साथ जब ये नदियों में जल वर्षा के द्वारा नहीं पहुंच रहा है तब हिमानियों के पिघलने से जल इन नदियों में पहुंचेगा। तो मुख्य रूप से इसे पेरेनियल बनाने के पीछे का कारक कौन है? जाहिर सी बात है कि वो मौसम, मानसून नहीं है, क्योंकि मानसून की वजह से तो प्रायद्वीपीय भारत में भी की नदियों में भी पानी आता है, लेकिन उन्हें मौसमी नदियां कहा जाता है। तो मुख्य रूप से इन्हें सदा नीरा बनाने के पीछे का जो कारक है वो हिमालयों के पिघलने का है। क्लियर है? चलिए कारण देखते हैं। हिमालयी नदियों का उद्गम स्रोत हिमालयों में स्थित है। तो ये जो कारण है ये कथन को एग्जैक्टली डिफाइन करता है। तो इस प्रकार से हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा वह होगा बी। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की पुष्टि करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन, जब आप हिमालय की यात्रा करेंगे तो आप निम्नलिखित को देखेंगे। गहरे गड्ढे, यू घुमाव वाले नदी मार्ग जैसे कि ब्रह्मपुत्र नदी, समांतर पर्वत श्रेणियां जैसे कि पीर पंजल और धौलाधार, और भूस्खलन के लिए उत्तरदायी तीव्र ढाल, स्टीप स्लोप। ठीक है, चलिए थोड़ा सा हिमालय की एक विशेषता पर बात करते हैं। वह यह है कि हिमालय एक नवीन पर्वत है। क्वेश्चन को पहले पूरा कंप्लीट कर देते हैं। उपयुक्त में से कौन से हिमालय के तरुण वलवित पर्वत अर्थात नवीन मोड़दार पर्वत के साक्ष्य कहे जा सकते हैं, कहे जाते हैं? मतलब इनमें से ये सारी चीज आप देखेंगे हिमालय में, इनमें से कौन सा वह चीज है, कौन सा वह पॉइंट है जो हिमालय नवीन है, इसको प्रूफ करता है। समझ में आया क्वेश्चन कि ये चार पॉइंट दिए गए हैं, इन चार पॉइंट में से आपको बताना है कि कौन सा पॉइंट ऐसा है जिससे ये प्रूफ होता है कि हिमालय नवीन है। देखिए, नवीन स्थल आकृतियों की कहानी क्या होती है कि इसकी भूगर्भिक संरचना अभी कठोर नहीं हुई है बल्कि कोमल है। कोमल होने की वजह से क्या होगा, जब नदियां इन कोमल स्थल आकृतियों के ऊपर से बहेंगी तो वह एक बहुत बड़े भाग को काट कर ले जाएंगी। तो एक इतने बड़े भाग को जब काटते हुए बार-बार नदी लेकर जाएगी तो जो गहराई है उस काट की वह बढ़ते जाएगी, जिसकी वजह से गहरे गड्ढे मिलेंगे। अगर हम प्रायद्वीपीय भारत की बात करें जो कि एक प्राचीन भूभाग है, यहां पर आपको गहरे गड्ढे नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि वहां के जो चट्टान है, जो शैल है, वो अब कठोर हो गए हैं और अब नदियां उसके ऊपर से बहेंगी तो उन्हें इस तरह से काट नहीं पाएगी। लेकिन हिमालय में ये गहरे गड्ढे नदियां बना सकती हैं क्योंकि कोमल स्थल आकृतियों के ऊपर से वो नदियां बहेंगी। यू घुमाव वाले नदी मार्ग, ठीक है, तो जाहिर सी बात है ब्रह्मपुत्र नदी को अगर आप देखें तो तिब्बत से निकलती है, नामचा बरवा के पास यांग्याप दर्रे से वापस मुड़कर चली आती है। तो पहले ये पश्चिम से पूर्व बहती है और फिर उसके बाद यह ईस्ट से वेस्ट बहने लगती है। यांग्याप दर्रा है हिमालय पर और उसी को, उसी से ये एंटर करती है अरुणाचल प्रदेश में और ये मूव करने लगती है। तो ये ब्रह्मपुत्र नदी हिमालय को काट पाई तभी तो ये गड्ढा बनाकर अंदर घुसी। फिर ये पूरा दक्षिण क्यों नहीं बहली? वो इसलिए नहीं बह पाई क्योंकि इसके दक्षिण पर गारो खासी जैंतिया दिखते हैं जो कि प्रायद्वीपीय भारत के हिस्से हैं और इन्हें क्रॉस करके ये नदी चीर कर आगे नहीं बढ़ सकती। क्यों? क्योंकि ये कठोर है। तो जो कोमल था उसे तो तोड़ दी, दक्षिण की ओर जा रही थी लेकिन जा नहीं सकती। क्यों? क्योंकि अब प्रायद्वीपीय भारत है और उसे ये चीर नहीं पाई, तो वो जो गारो खासी जैंतिया है वह उसे ढकेल देगा कहाँ?
पश्चिम की तरफ और गारो खासी जंतिया के समांतर होकर ये ब्रह्मपुत्र नदी बहने लगेगी। समांतर पर्वत श्रृंखला पीर पंजल और धौलाधार जो कि जम्मू कश्मीर और हिमाचल में स्थित हैं, अगर आप देखें तो ये मध्य हिमालय लेसर हिमालय के भाग हैं। और लेसर हिमालय की एक खास बात यह है कि ये विच्छेदित पर्वत श्रृंखलाएं हैं, इनके बीच में गैप्स हैं, निरंतरता नहीं है। महान हिमालय की तरह, ग्रेटर हिमालय की तरह निरंतर नहीं है। इसमें विच्छेदन आपको दिखेगा, एक पर्वत श्रृंखला आपको दिखेगी, फिर कुछ दूर का गैप दिखेगा, फिर आपको दूसरी पर्वत श्रृंखला दिखेगी। अर्थात ये जो गैप है ये अलग-अलग पर्वत श्रृंखलाओं को अलग करती है। यही गैप इसके विच्छेदन होने की परिभाषा है। तो ये जो गैप बना ये कैसे बना, तो ये नदियों के द्वारा बना। ठीक है, अब हम यहां पर बात करते हैं तीव्र ढाल के लिए उत्तरदायी या सॉरी भूस्खलन के लिए जिम्मेदार तीव्र ढाल। देखिए नवीन पर्वत है, अर्थात अभी इसका निर्माण हुआ है, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि निर्माण हिमालय का हो ही रहा है, जिस वजह से ये अभी ऊंचाई अपना हासिल किए पड़ा है। इसलिए सबसे ऊंची चोटी विश्व की माउंट एवरेस्ट इसी हिमालय पर ही स्थित है। तो ऊंचाई तो है, अब ऊंचाई के साथ साथ क्या आ जाएगा, ढाल। तो ढाल अगर ज्यादा हो गया, स्टीप स्लोप हो गया, तो मान लेते हैं कि अगर वर्षा हुई तो जब पानी इस ढाल से बहेंगी तो धीरे-धीरे ये बहुत बड़े भूभाग को नदियां ढाल की सहायता से अपने साथ लेकर आगे बढ़ जाएंगी, जो कि भूस्खलन कहलाएंगी। और ये भी तभी संभव हो पाएगा जबकि ये जो वर्षा का पानी है ये किसी नवीन स्थल आकृतियों के ऊपर से बह रहा हो। तो अगर आप ये कहें कि इन चारों में से कौन सा पॉइंट नवीन होने का साक्ष्य बताता है हिमालय का, तो ये चारों ही पॉइंट प्रूफ हैं कि हिमालय एक नवीन पर्वत, एक यंगेस्ट फोल्डेड माउंटेन है। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का हो जाता है ऑप्शन डी, एक, दो, तीन और चार। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न कहता है हिमालय की पहाड़ी श्रृंखला में ऊंचाई के साथ निम्न कारणों से वनस्पति में परिवर्तन आता है। कौन-कौन से कारण? तापमान में गिरावट, वर्षा में बदलाव, मिट्टी का अनुपजाऊ होना और तेज हवा होना। तो देखिए वनस्पति के लिए जो इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो है तापमान और वर्षा, और साथ ही साथ मिट्टी का उपजाऊ होना। अगर आप हिमालय की बात करें तो हिमालय के सतह पर, गिरिपथ पर आपको उष्णकटिबंधीय वनस्पति देखने को मिलेंगे।
ठीक है, सबसे पूर्व वाले भाग पर अर्थात पूर्वी हिमालय वाले पार्ट पर अगर आप देखें तो यहां पर आपको सदाबहारी वनस्पति दिखेगी। फिर जब आप पूर्व से पश्चिम की तरफ जाएंगे तो सदाबहार से फिर आर्द्र सदाबहार, आर्द्र सदाबहार से फिर आपको पर्णपाती, पर्णपाती के बाद आपको कटीले वनस्पति भी दिखेंगे पश्चिम में। तो ये जो आप गिरिपथ पर देख रहे हैं, सतह पर देख रहे हैं, अभी आप जमीन में खड़े हैं, ऊंचाई पर नहीं चढ़े हैं, तो आपको उष्णकटिबंधीय जलवायु के ही विभिन्न प्रकार के वनस्पति दिखेंगे। लेकिन जैसे ही आप ऊंचाई पर चढ़ने लगेंगे तो तापमान गिरने लगेगा, वर्षा की मात्रा भी गिरेगी और ऊपर में आपको जो वनस्पति दिखेगा यह उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु वाले वनस्पति दिखने लगेंगे, जैसे कि कोणधारी वनस्पति। और मिट्टी का उपजाऊ होना, अनुपजाऊ होना वनस्पति के विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन तेज हवा जैसी कोई भी कहानी हिमालय के वनस्पतियों में विसंगति का कारण नहीं बनती। तो इस प्रकार से आपको फोर हटाना है और सही उत्तर इस क्वेश्चन का है ऑप्शन ए, एक, दो और तीन सही। ठीक है, चलिए निम्नलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए। महादेव, मैकाल, छोटा नागपुर पहाड़ी और खासी पहाड़ी। उपरोक्त उच्चावच आकृतियों का पश्चिम से पूर्व, ध्यान रखिएगा पश्चिम से पूर्व, वेस्ट टू ईस्ट की ओर बढ़ते हुए सही क्रम बताएं। मतलब पश्चिम में कौन होगा, पूर्व में कौन होगा, ये बताना है। चलिए समझते हैं। पश्चिम से पूर्व की तरफ हम चल रहे हैं तो देखिए सतपुड़ा पर्वत में आपको ये गाविलगढ़, फिर महादेव, फिर एमपी छत्तीसगढ़ बॉर्डर पर मैकाल रेंज, फिर ये छोटा नागपुर पहाड़ी, और जब और पूर्व में आप जाएंगे तब ये गारो खासी जैंतिया। क्लियर है? तो ये रहा पश्चिम से पूर्व का विस्तार। अब जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया है उसमें गाविलगढ़ तो नहीं है, लेकिन महादेव है, मैकाल है, छोटा नागपुर पठार है और खासी पहाड़ी है। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? महादेव।
पहले फिर मैकाल छोटा, one two three four, option A इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाता है। ठीक है, महादेव पहाड़ी से ही तापी नदी निकलती है। महादेव पहाड़ी पर ही धूपगढ़ है जो कि सतपुड़ा की सर्वोच्च चोटी है। मैकाल छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की सीमा पर है। मैकाल की वजह से ही छत्तीसगढ़ का भाग में वृष्टि छाया क्षेत्र बनता है जहां वर्षा कम होती है। मैकाल की सर्वोच्च चोटी है अमरकंटक, और अमरकंटक से दो नदियां निकलती हैं, कौन-कौन सी? नर्मदा और सोन नदी। छोटा नागपुर पठार मुख्य रूप से झारखंड में फैला हुआ है, जो कि हजारीबाग पठार और रांची के पठार और राजमहल पहाड़ी के संयुक्त रूप है। और हजारीबाग और छोटा रांची पठार के बीच से दामोदर नदी बहती है। खासी की पहाड़ी गारो खासी जैंतिया मेघालय पठार के अंतर्गत आती है और खासी के दक्षिण में ही चेरापूंजी और मौसिनराम है जो सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाले क्षेत्र हैं। तो ये इन पहाड़ियों से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे जो मैं यहीं पर बताकर आपका रिवाइज करना चाह रहा था, जो कि मैंने कर दिया। चलिए, अब पश्चिम से पूर्व की कहानी तो हो गई, ठीक इसी पैटर्न पर आधारित उत्तर से दक्षिण पर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई पहाड़ियों पर सही अनुक्रम चुनिए। पहले हम इन सारे पहाड़ियों पर जो जो लिखा हुआ उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे कि नल्लमल्लाई, ये आंध्र प्रदेश पर स्थित है। नीलगिरी, यहाँ पर ये जो पहाड़ी है इसमें वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट, पश्चिम और पूर्वी घाट मिलते हैं, और यह कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है, ठीक है। और इसी नीलगिरी पहाड़ी पर ऊटी पर्यटन स्थल भी स्थित है। जवादी यह तमिलनाडु राज्य पर स्थित है और यह एक बॉक्साइट लाइमस्टोन वाला भंडार वाला क्षेत्र है। अन्नामलाई यह केरल और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है और इसकी सर्वोच्च चोटी अन्नाईमुड़ी दक्षिण भारत की या प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च चोटी है, ठीक है। चलिए, अभी हमने सिर्फ इन पहाड़ियों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य रिवाइज किए हैं। अब हम इसे इस इमेज पर देखते हैं। चलिए, तो ये रहा नल्लमल्ला। नल्लमल्ला के दक्षिण में आएगा जवादी, उसके बाद आएगा नीलगिरी, और नीलगिरी के बाद फिर है अन्नामलाई, ठीक है। तो नल्लमल्ला उत्तर में जावड़ी, फिर, फिर नीलगिरी और फिर अन्नामलाई। चलिए, तो इस हिसाब से जो सही उत्तर है इस क्वेश्चन का वह है नलमल्ला, जवादी, नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? इस तरह का क्वेश्चन, पश्चिम से पूर्व, उत्तर से दक्षिण, अब राज्य पर आधारित। तो बालाघाट श्रेणी, हरिश्चंद्र श्रेणी, मांडव पहाड़ी और सतमाला पहाड़ी। तो देखिए महाराष्ट्र के इस फिजिकल मैप पर हम चलते हैं, ठीक है। ये जो आप सीमा देख रहे हैं यह महाराष्ट्र की सीमा है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। फिर ये छत्तीसगढ़ आ गया। तो देखिए सतमाला, अजंता, बालाघाट, हरिश्चंद्र, ये सभी महाराष्ट्र में आते हैं, ठीक है। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का जो होने वाला है वह है मांडव पहाड़ी। बालाघाट, हरिश्चंद्र, सतमाला ये सब महाराष्ट्र में थे, मांडव नहीं था। मांडव कहाँ पर है? यह मध्य प्रदेश पर है, विंध्यन रेंज में, ठीक है। चलिए, अधोलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? माउंट आबू, अरावली, तो ये तो सुमेलित है तो इसे हटा दो। माउंट आबू अरावली पर स्थित है, अरावली के दक्षिण पर उदयपुर वाला जो रीजन है वहां पर, और माउंट आबू पर ही प्रसिद्ध जैन मंदिर दिलवाड़ा स्थित है, और माउंट आबू पर ही गुरु शिखर जिसकी हाइट 1722 मीटर है, यह इस अरावली की सर्वोच्च चोटी है। कोडईकनल अन्नामलाई पहाड़ी, ये हमारा सही उत्तर होगा, क्योंकि कोडईकनल अन्नामलाई पर नहीं बल्कि पालनी पहाड़ी पर स्थित है। ये पीएससी पर पूछा गया है, ठीक है, पालनी हिल्स और कोडई कनाल वाला। हालांकि पालनी हिल्स को अन्नामलाई का ही एक विस्तार कहते हैं। अगर इमेज मैं आपको दिखा पाऊँ तो आप पालनी हिल्स यहाँ पर तो नहीं है, ठीक है, चलिए आगे कहीं पर होगा तो बिल्कुल देखेंगे। चलिए, उटकमंड नीलगिरी, तो उटकमंड क्या है? वही ऊटी। शिमला पीर पंजल श्रेणी में है। तो ये तीन तो सुमेलित हैं, इसलिए सही उत्तर नहीं है। तो सुमेलित कौन सा नहीं है? कोडईकनल अन्नामलाई, और वो हमारा सही उत्तर है। चलिए दसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। पालघाट निम्नलिखित में से किनके मध्य है? ये रहा दक्षिण भारत का इमेज, ठीक है। देखिए जो पालनी हिल्स मैं आपको दिखाना चाह रहा था वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। ये रहा अन्नामलाई और ये है यहाँ पर पालनी हिल्स। तो अन्नामलाई का ही विस्तारी भाग कहते हैं पालनी हिल्स को, ठीक है। अब चलिए पालघाट के बारे में पूछा गया है किसके किसके बीच है, तो देखिए ये रहा पालघाट, ये पालघाट ये रहा, किसके किसके बीच है? नीलगिरी और अन्नामलाई के बीच है। ये जो पालघाट है ये केरल के पलक्कड़ और तमिलनाडु के कोयम्बटूर शहर को जोड़ता है, इसलिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए हमारा सही उत्तर अब हमें मिल चुका है, जो कि क्या है, नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियाँ, जो केरल के पलक्कड़ और तमिलनाडु के कोयम्बटूर को जोड़ता है। चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन पासेस पर आधारित है, दर्रों पर आधारित है। बूमला, जेलेपला, मुलिंगला, शिपकीला ये पूछ रहा है पर्वतीय दर्रा, और किस राज्य पर है वो दूसरी सूची पर है, ठीक है। तो शिपकीला तो आपको याद होगा, ये तो बहुत कॉमन सा है कि शिपकीला कहाँ, हिमाचल प्रदेश पर स्थित है, क्योंकि हिम-, शिपकीला की सहायता से ही, इसी दर्रे से ही सतलज नदी भारत में प्रवेश करती है। तो डी का टू आपको चुनना है, तो ए और सी ऑप्शन यहाँ से हट जाता है, तो बी और डी रह जाता है। झेलेपला सिक्किम पर स्थित है, यह भी भारत और पाकिस्तान, सॉरी भारत और चीन के कई सारे, अ, डिस्प्यूट्स में नाथुला जेलेपले का जिक्र होता रहता है, तो बी का थ्री, तो ये उत्तर आपका सही हो गया, ठीक है। शिपकीला अर्थात डी जो है वह टू है और जो झेलेपला है बी है वह है थ्री। चलिए, अरवली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? इमेज पर आते हैं। ये रहा अरावली, ये रहा माउंट आबू और ये रहा गुरु शिखर और ये रहा विंध्यन रेंज।
और कौन सा पठार इनके बीच आ रहा है? वह है मालवा का पठार। तो अरावली और विंध्यन के बीच कौन सा पठार है? मालवा पठार, मालवा प्लेट्यू। चलिए, तो सही उत्तर मालवा का पठार। आगे बढ़ते हैं। सागर पुलिन अर्थात बीचेस की कहानी है ये, बीचेस। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेल कीजिए और सूचियों के नीचे देखिए। गोपालपुर तो बहुत फेमस है कि ये उड़ीसा पर स्थित है। कलंगुट गोवा पर, कोई भी व्यक्ति अगर गोवा गया होगा तो कलंगुट बीच और बागा बीच तो घुमा ही होगा, ठीक है। मरीना, यह मरीना बीच चेन्नई पर स्थित है और तमिलनाडु आप इसे कह सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सही उत्तर का मिलान करते हैं। तो बी का थ्री उड़ीसा, सी का फोर गोवा और डी का वन तमिलनाडु, दीघा जो है ए का टू पश्चिम बंगाल, ठीक है। चलिए, बैरन द्वीप पर आधारित ये क्वेश्चन है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। बैरन द्वीप ज्वालामुखी का एक सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है। दो प्रकार की ज्वालामुखी होती है, एक सक्रिय और एक सुषुप्त। सुषुप्त इसे इंग्लिश में कहते हैं डॉर्मेंट। अब ज्वालामुखी सक्रिय नहीं है और यहाँ पर सक्रिय वाले को एक्टिव वोल्केनो कहते हैं, मतलब उसमें ज्वालामुखी प्रक्रियाएं चल रही हैं। तो बैरन द्वीप जो कि है अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर, यह ज्वालामुखी का एक सक्रिय ज्वालामुखी है, बिल्कुल सही। बैरन द्वीप ग्रेट निकोबार के लगभग 140 किलोमीटर पूर्व में स्थित है, यह गलत हो गया, यह अंडमान द्वीप समूह पर है, निकोबार पर नहीं है। पिछली बात ये बैरल लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा, प्रिंटिंग मिस्टेक है, बैरन होगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में उद्गार हुआ था, जी नहीं, ये 2013 में भी एक्टिव हुआ था। एक बार हम इस बैरन द्वीप के लोकेशन पर देख लेते हैं। देखिए ये रहा COCO चैनल। तो COCO चैनल को आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं, ठीक है। COCO चैनल क्या है? तो COCO द्वीप, COCO आइलैंड, जो कि किसका हिस्सा है? म्यांमार का। और लैंडफॉल द्वीप जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे उत्तरी द्वीप है। तो COCO आइलैंड जो कि म्यांमार का है और लैंडफॉल द्वीप जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह का द्वीप है, सबसे उत्तरी द्वीप है, उसके बीच का एक गैप है। तो एक प्रकार से भारत और म्यांमार के बीच का बॉर्डर है, ये जलीय सीमा है COCO चैनल। अब अंडमान द्वीप समूह तीन हिस्सों पर विभाजित है, दो हिस्सों पर वैसे तो, नॉर्थ अंडमान, मिडिल अंडमान और साउथ अंडमान, और इन तीनों को ही एक सम्मिलित रूप से कह दिया जाता है ग्रेट अंडमान। उसके बाद दक्कन पास है और दक्कन पास के पास लिटिल अंडमान है। लिटिल अंडमान के पास के बाद टेन डिग्री चैनल है, जिसके बाद निकोबार द्वीप समूह शुरू होता है। तो ये जो बैरन द्वीप आप देख रहे हैं यह मध्य अंडमान के पूर्व में स्थित है, ग्रेट निकोबार के पा, पास नहीं है ये, और इससे लगभग 135 किलोमीटर की दूरी पर है। क्लियर है? नारकोंडम द्वीप जो आप यहाँ पर देख रहे हैं यह एक सुषुप्त ज्वालामुखी है। इस अंडमान द्वीप समूह का, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे ऊंची चोटी है सैडल पीक 732 मीटर। दक्षिणी अंडमान में पोर्ट ब्लेयर है जो कि यहाँ पर प्रशासनिक मुख्यालय है, एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है, और साथ ही साथ यहाँ पर बंदरगाह भी है, पोर्ट भी है। ठीक है, तो इतनी सारी जानकारी के बाद एक रिवीजन भी हो गया और सही उत्तर हमारा इस क्वेश्चन का है ऑप्शन ए, केवल एक, क्योंकि ये दो और तीन तो गलत था। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण करें एवं नीचे दिए गए कोट से सही उत्तर चुनें। देवप्रयाग अलकनंदा एवं भागीरथी नदी के संगम पर स्थित है। ठीक है, चेक करेंगे। रुद्रप्रयाग अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित है। अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से बहती है और केदारनाथ आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित सबसे बड़ी पीठ के रूप में मानी जाती है। ये गलत है। केदारनाथ एक ज्योतिर्लिंग है, भारत में बारह ज्योतिर्लिंग है जिसमें से केदारनाथ है। और कहाँ कहाँ पर है तो सोमनाथ है, केदारनाथ है, काशी विश्वनाथ है, मल्लिकार्जुन है, और ठीक बारह में से अभी इतने ही याद आ रहे हैं, बाकी समझेंगे। तो देखते हैं यहाँ पर देवप्रयाग, देवप्रयाग में भगीरथी नदी और बद्रीनाथ से निकलने वाली धौली गंगा मिल जाते हैं। धौली गंगा बद्रीनाथ से निकलती है, निकलने के बाद विष्णु प्रयाग में, सॉरी, मंद, अलकनंदा बद्रीनाथ से निकलती है, करेक्ट करिएगा, अलकनंदा बद्रीनाथ से निकलती है, धौली गंगा विष्णु प्रयाग में इससे मिल जाती है। अलकनंदा नाम से ये संयुक्त धारा आगे बढ़ती है और नंद प्रयाग में नंदाकिनी नदी इस अलकनंदा से मिल जाती है। उसके बाद पिंडार नदी कर्णप्रयाग में इस अलकनंदा नदी से मिल जाती है। संयुक्त रूप से अभी भी अलकनंदा नाम से ही आगे बढ़ती है। रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी नदी जो कि केदारनाथ से निकली है वह आकर मिल जाती है और फिर ये अलकनंदा नाम से आगे बढ़ती है।
गंगोत्री सतोपंथ ग्लेशियर से भगीरथी निकलती है जो कि इस अलकनंदा में देवप्रयाग से मिलती है, और उसके बाद ये जो संयुक्त धारा आगे बढ़ती है यह गंगा नाम से आगे बढ़ती है। तो अलग-अलग प्रयाग पर अलग-अलग नदियां अलकनंदा से आकर मिलती हैं। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का जो है ये बस आखिरी वाला गलत है, बाकी का सही है। तो ऑप्शन ए 1, 2 और 3 सही उत्तर हो गया इस क्वेश्चन का। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर नदियों पर विचार करें। बराक नदी, लोहित नदी, सुबनसिरी नदी कौन सी अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है? चलिए यहां पर हम देखते हैं। तो अरुणाचल प्रदेश से बहने वाली जो नदियां हैं वह है लोहित नदी और ये है सुबनसिरी। ये दोनों ब्रह्मपुत्रा नदी की सहायक नदी हैं और असम के मैदान में ब्रह्मपुत्रा नदी से मिलती हैं। जो बराक नदी है यह मणिपुर से निकलती है और यह बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्रा से मिलती है और उसके बाद संयुक्त धारा मेघना नाम से आगे बढ़ती है। तो ये जो बराक है ये ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी तो है, लेकिन ये अरुणाचल प्रदेश में नहीं बहती। चलिए तो बराक को हटा दीजिए, 2 और 3 इसका सही उत्तर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है तीस्ता नदी के संदर्भ पर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीस्ता नदी का उद्गम वही है जो ब्रह्मपुत्रा का है, लेकिन यह सिक्किम से होकर बहती है। देखिए ये गलत है। अगर हम ब्रह्मपुत्रा की बात करें तो यह मानसरोवर, मानसरोवर लेक के समीप चेमयांगदुंग ग्लेशियर से ब्रह्मपुत्रा का ओरिजिन होता है। और तीस्ता का ओरिजिन यह सिक्किम पर, सिक्किम में जेमू ग्लेशियर, जेमू ग्लेशियर की एक इंपॉर्टेंट फैक्ट कि यह 26 किलोमीटर लंबा ग्लेशियर है और यह पूर्वी भाग में सबसे बड़ा हिमानी है, ग्लेशियर है। जेमू से ये तीस्ता नदी ओरिजिन होती है। फिर उसके बाद पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग पहाड़ी और जलपाईगुड़ी से बहते हुए भारत में प्रवेश, सॉरी, बांग्लादेश में प्रवेश करती है और उसके बाद रंगपुर में, रंगपुर बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्रा नदी से मिल जाती है।
तो जो कि तीस्ता नदी क्या है, ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। ठीक है, तो तीस्ता नदी भारत एवं बांग्लादेश की सीमा पर बंगाल की खाड़ी में जा मिलती है, ये गलत। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ये डायरेक्ट बंगाल की खाड़ी पर जाकर नहीं मिलती। ठीक है, रंगीत नदी की उत्पत्ति सिक्किम में होती है और ये तीस्ता की एक सहायक नदी है, तो ये बिल्कुल सही है। तो केवल दो इसका सही उत्तर होगा, बाकी सारे ऑप्शन को आप हटा दें, बाकी ए कथन और दो कथन ये दोनों ही गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, नर्मदा नदी पश्चिम की ओर बहती है जबकि अधिकांश नदियां अन्य प्रायद्वीपीय बड़ी नदियां पूर्व की ओर बहती हैं, ऐसा क्यों? यह एक रेखीय विभ्रंश रिफ्ट घाटी में विस्तृत है, यह विंध्य और सतपुड़ा के बीच बहती है। भूमि का ढलान मध्य भारत से मध्य भारत में पश्चिम की ओर है। ठीक है, चलिए ये गलत। अगर हम प्रायद्वीपीय भारत की अगर हम भारत बात करें तो प्रायद्वीपीय भारत का जो ढलान है वो पश्चिम से पूर्व की ओर है, इसीलिए गोदावरी, महानदी, कृष्णा, कावेरी, ये सारी नदियां पश्चिम में उद्गमित होती हैं, लेकिन ढलान की वजह से पूर्व की ओर ढलान है, इस वजह से ये पूर्व की ओर जाती हैं और ये सारी नदियां बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती हैं। क्लियर है? यह विंध्य और सतपुड़ा के बीच बहती है, बिल्कुल, और ये इस ढलान के विपरीत वाला मामला क्यों करती है? ऐसा इसलिए क्योंकि यह एक रिफ्ट घाटी को मार्ग बनाकर बहती है। अब ये जो रिफ्ट घाटी का ढाल है यह है पूर्व से पश्चिम की ओर। क्लियर है? देखिए दूसरा जो कथन है, यह विंध्य और सतपुड़ा के बीच बहती है, यह कथन सही है, लेकिन ये कारण नहीं है कि ये पूर्व से पश्चिम की ओर बहने का कारण नहीं है, इसलिए आप यहाँ पर उसे नहीं चुनेंगे सही आंसर में। तो केवल एक इसका सही आंसर है, क्योंकि जो पूछा गया है उसका लेना देना ये टू से नहीं है। सही तो है, लेकिन पूछा गया है कि भाई ऐसा पूर्व से पश्चिम की ओर क्यों बहती है, तो भाई विंध्य और सतपुड़ा के बीच बहती है, ये तो कोई उत्तर नहीं हुआ ना, ये तो कोई कारण नहीं हुआ। कारण यही हुआ कि यह एक रेखीय विभ्रंश घाटी में विस्तृत है, और जो तीसरा वाला है वह तो गलत है। ठीक है, चलिए तो इस प्रकार से 18 क्वेश्चन हमने डील किया और मेरी कोशिश यही रही कि आप लोगों के रिवीजन में करवा सकूं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के। और भी क्वेश्चंस होंगे ऐसे ही 18-20 क्वेश्चन होंगे अगले वीडियो में पार्ट 2 में। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए take care, good bye and thank you.